हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है alok bajpai। आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifistudy पर, और आप लोग इस समय जुड़े हुए हैं wifistudy studios official YouTube channel पर। तो एक बार जल्दी से सभी लोग बच्चे इस सेशन को शेयर कर देंगे। हिंदी की क्लास है और देखिए हिंदी की क्लास में आप लोग अधिक से अधिक संख्या में यहाँ पर जुड़ना शुरू कीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम्स बिल्कुल आने वाले हैं। और यूपी के एग्जाम्स में आप लोग जानते हैं एकदम हिंदी धमाल मचाता है, तो चाहे वो यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम है या लेखपाल का एग्ज़ाम है, तो बहुत अधिक संख्या में आपके बहुत सारे क्वेश्चंस वहाँ पर पूछे जाते हैं और बड़े सिलेक्शन में एक महत्वपूर्ण भूमिका के रूप में हिंदी रहता है। तो एक बार सबसे पहले सभी लोग शेयर कर देंगे और मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर सारे लोग फॉलो करेंगे। अनअकैडमी लर्नर ऐप पर एक बहुत बेहतरीन कह सकते हैं हम लोग, जो बहुत ही बेहतरीन अनअकैडमी, अनअकैडमी लर्नर ऐप पर मैं आप लोगों के लिए एक क्लास की सीरीज़ लेकर के आया हूँ, पूरी जीके की सीरीज़, जो आपकी आज यानी कि सात पंद्रह पी एम से स्टार्ट होने वाली है शाम को। सात पंद्रह के बाद दूसरी क्लास आठ पंद्रह होगी, फिर तीसरी क्लास नौ पंद्रह होगी, चौथी क्लास दस पंद्रह पे होगी, ये सब पी एम पे। ठीक है, तो आप सारे लोग मुझे फॉलो कर लेंगे तो मेरी क्लासेस का नोटिफिकेशन आप लोगों को ज़रूर मिलेगा। और देखिए आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है या प्लस सब्सक्रिप्शन है, जो भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं यहाँ पर आइकॉनिक के फीचर्स आप लोग देख सकते हैं। कोड आप सभी को लगाना है ए बी सर टेन, इससे डिस्काउंट आप सभी विद्यार्थियों को जरूर मिलेगा। और अनअकैडमी लर्नर पर एक नया एक फीचर है आज का डाउट बाय अनअकैडमी। कोई भी प्रश्न आपको पूछना है इमेज फॉर्म में क्रिएट कीजिए, सेंड कीजिए, इंस्टेंट आंसर मिलेगा। और किसी भी टेस्ट सीरीज को चाहते हैं तो आप लोग एकदम फ्री में यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। रेज हैंड का प्रयोग करके आप अपने एजुकेटर से सीधे जुड़ सकते हैं और सीधे बातचीत कर सकते हैं उनसे, जिससे बहुत सारे प्रश्न आप लोग सॉल्व अपना करा सकते हैं, कर सकते हैं। और देखिए ये जब आप सब्सक्रिप्शन प्राप्त करते हो तो इस तरीके से आपके सामने ये आता है। ड्यूरेशन सेलेक्ट कीजिए, रेफरल कोड बॉक्स में क्या लिखना है आपको, कैपिटल लेटर में A B sir ten code लगाना है। क्या लगाना है, A B sir ten capital letter में, और अप्लाई पर क्लिक कर दोगे, प्रोसीड टू पे कर दीजिए, हो गया भैया सब्सक्रिप्शन। पहला सवाल है, खरा शब्द का अर्थ क्या होगा। देखो खरा मतलब समझते लोग कहते हैं यार ये आदमी बड़ा खरा है। खरा का मतलब हाजिर जवाब है, कोई भी चीज छल कपट नहीं है, तुरंत बोल देगा, अगर कुछ लगेगा बुरा तुरंत बोल देगा। तो खरा का मतलब क्या होता है यार, विशुद्ध। ठीक है, खरा मतलब विशुद्ध, प्योर, जिसको हम लोग विशुद्ध का मतलब क्या कहेंगे, अगर हम कहेंगे अंग्रेजी में तो कहेंगे प्योर है, शुद्ध व्यक्ति है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। त्रिदोष का कौन सा भाग है, देखिए हम लोग कहते हैं ना तीन ताप हैं, तीन ताप हैं, तीन दोष हैं। तीन दोष कौन कौन से हैं, वात है, पित्त है और कफ है। ताप कौन कौन से हैं, दैहिक है, दैविक है और भौतिक है। ठीक है भैया, याद रहेगा। तो ये जो त्रिदोष का भाग है, ये त्रिदोष का भाग क्या है भाई? आपका वात। वात जो है ये आपका दोष है, ना कि आपका ताप है। ताप कौन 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 से हैं? दैहिक, दैविक, भौतिक तापा। ये आपको यहां पर बिल्कुल क्लियर कट समझ में आ गया होगा। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा नहीं है? कपड़ा, चमड़ा, खेल, आयु। जब भी पुल्लिंग स्त्रीलिंग की बात करते हो तो यहां पर एक कुछ नियम है, याद रखिएगा। जब भी किसी महासागर का नाम आए तो हमेशा लगाना पुल्लिंग। जब भी किसी देश का नाम आए तो हमेशा लगाना पुल्लिंग। जब भी किसी पेड़ का नाम आए तो पुल्लिंग लगाइए, लेकिन दो पेड़ छोड़ देना भैया, एक इमली छोड़ देना और दूसरा मौलसरी छोड़ देना। और नीम, बबूल कुछ भी है सब पुल्लिंग है, लेकिन इमली मौलसरी छोड़ देना। सभी द्रव पदार्थ पुल्लिंग हैं, लेकिन तीन छोड़ देना। कौन कौन से? चाय, कॉफी, लस्सी, ये तीनों स्त्रीलिंग होते हैं। ठीक है, यहां पर पुल्लिंग शब्द है आयु, बाकी सब स्त्रीलिंग में है, कपड़ा, चमड़ा, खेल। आगे बढ़ता है। शुद्ध शब्द कौन सा है भाई इसमें से? गदाहा, गदर्व, गद्रव या गर्द, इनमें से शुद्ध कौन सा है? देखो बच्चे, बहुत महत्वपूर्ण है। गदाहा जो है ये आपका एकदम शुद्ध है। कुछ लोग ऐसे लिखते हैं गधा, ये गलत होता है, गदाहा ये सही है, समझ रहे हैं ना। और एक होता है गदा, वो गदा भीम वाली, गदाधारी भीम वाली, ठीक है, तो याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। तत्सम शब्द ज्ञात करना है, इसमें से अंगूठा, आंवला, अनार, होठ। बहुत बढ़िया सवाल है। अंगूठा का तत्सम होता है अंगुष्ठ और आंवला का तत्सम होता है आमलका, होठ का तत्सम होता है ओष्ठ। तो ये जो अनार है ये आपका बच्चे तत्सम हो जाता है। ठीक है, अगला सवाल है, इनमें से शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। केस, कस, कस, केस। शुद्ध वर्तनी का चयन क्या होगा भाई? फटाफट से आंसर कीजिए। देखो यार, बहुत बढ़िया सवाल है। शुद्ध वर्तनी की बात अगर कभी भी करोगे तो देखिए ये जो केस है ये आपका एकदम शुद्ध है, बाकी ये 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 सब गलत है, अशुद्ध है। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द ज्ञात कीजिए। बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत ध्यान से समझोगे। तद्भव पूछा गया है। नारियल अगर लिखा हो तो ये तद्भव होगा, नारिकेल तत्सम है। नीम अगर लिखा हो तो ये तद्भव होगा, नींबू भैया तत्सम है, ठीक है। और नया जो है इसका नव्य तत्सम हो जाएगा, नव्य, तो ये आपका तद्भव है, बाकी सब तत्सम है। अगला सवाल, जिसको ज्ञान ना हो इसके लिए एक शब्द क्या होगा? मूर्ख, अनभिज्ञ, अज्ञ, अज्ञात। जिसको ज्ञान ही ना हो उसके लिए एक शब्द बच्चे क्या होगा? देखो भाई, जिसको ज्ञान ना हो उसके लिए एक शब्द हो जाएगा अज्ञ। क्या हो जाएगा? अज्ञ। जिसको ज्ञान ना हो उसके लिए एक शब्द अज्ञ है। शब्द विलोम में से ये क्रस का क्या हो जाएगा भैया? विलोम। देखो क्रस के मतलब हमने आपको बताया है कैसे क्रस याद रखोगे। क्रस काय मजनू कहते हैं ना, क्रसकाय मजनू की एक चित्रकारी की थी मुगल काल में, एक चित्रकार ने, जहांगीर के समय का था, क्रसकाय मजनू की चित्रकारी की थी। तो क्रस मतलब जीर्ण से टूटा फूटा, ये सब कह सकते हो क्रस। और पीन का मतलब मोटा ताजा एकदम हष्ट पुष्ट, तो ये हो गया भाई, ठीक है, पीन हो जाएगा। अगला सवाल, मनुष्य जाति से परे के लिए एक शब्द क्या होगा? अलग, मानवेतर, अमानव या इनमें से कोई नहीं। मानव से इतर क्या हो जाएगा यार? मानवेतर, तो ये मनु मनुष्य जाति से परे मानवेतर। अगला सवाल है, ढाक के तीन पात। जो ढाक के तीन पात है भाई, आपने दस रुपए से काम शुरू किया, आए बीच में पचास रुपए का मुनाफा कमाया, फिर सौ रुपए का मुनाफा कमाया, फिर घाटा हो गया, दस पे ही रुके आकर के, कि जहां से शुरू वहीं पे खत्म, रहे ढाक के वही तीन पात। तो क्या हो जाएगा? परम सुख, अच्छा सुख, कुछ नहीं, सदैव एक जैसा, तो क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं, ठीक है। अगला सवाल, टके का ही सब क्या है? जलवा है, खेल है, हिसाब है, या इनमें से कोई नहीं? हमेशा याद रखिए टके का ही सब खेल, यानी कि ये मुहावरा है, तो पैसे से, पैसे से सब कुछ है, ठीक है भाई, याद रहेगा, पैसे से सब कुछ है। अगला सवाल है, थका ऊंट सराय ताकता है, इस मुहावरे का अर्थ भाई बहुत, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति बड़ा थक गया, कहीं से जर्नी करके आया, बड़ा थक गया यार, गया मजा आ गया भैया, लेकिन अब जो है एकदम जबरदस्त तरीके से हम निद्रा लेंगे, निद्रा मतलब सोएंगे, तो ये थकने पर विश्राम चाहिए, थका ऊंट सराय ताकता है। अगला सवाल, झस किसका पर्यायवाची है भाई? बिल्ली, कुत्ता, कबूतर, मछली। झस, देखो झस याद रखिए, एक तो सफरी याद रखो, मीन याद रखो, मत्स्य याद रखो, ये सब मछली के हैं, ठीक है। कबूतर के मैंने बहुत बार बताए हैं, कपोत है, हरीत है, रक्तलोचन है, पारेवा है, पाराव्रत है, ये सब कबूतर के। ठीक है, कुत्ता के देखो याद रखोगे, सुनक है, स्वा है, सारमेय है, कुकुर है, ये सब आपके कुत्ते के हैं। ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, दुख का हल्का रूप जो है वो क्या होता है? जब किसी को दुख जो है थोड़ा सा कम है तो हम कहेंगे यार क्लेश है। नहीं होता जैसे कुछ क्लेश बहुत करते हैं यार, बड़ा क्लेशी आदमी। क्लेशी आदमी मतलब क्या हो गया, हर चीज में कुछ ना कुछ जरूर करेगा। नहीं जैसे देहाती एक लैंग्वेज में कहते हैं यार ये बड़ी हर बात में बड़ी टिपुर लगाते हैं। टिपुर मतलब समझते हो कि अपनी एक टांग जरूर अड़ा अड़ाएंगे, हर समय कुछ ना कुछ रोते रहते हैं, बड़ा सैडिस्टिक आदमी है, क्लेश करते हैं, हर एक चीज में झगड़ा करते हैं। तो ये दुख की एक हल्की अवस्था होती है। नालिश किसका पर्यायवाची? धन, कुत्ता, मुकदमा या इनमें से कोई नहीं। नालिश देखो भैया, नालिश से मुकदमे का पर्यायवाची हो जाता है। किसका हो जाता है? मुकदमे का। और अगर कभी द्रव्य लिखा हुआ मिले ना तो द्रव्य का अर्थ भैया धन ही होता है, द्रव्य का अर्थ धन होता है और द्रव का अर्थ तरल पदार्थ होता है। ठीक, ये मत लगा देना, ये वाला द्रव्य है। अगला सवाल, ये मुकदमा हो गया भाई। शुद्ध शब्द कौन सा है? देखो बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत मस्त क्वेश्चन है। गायकी कुछ नहीं होता है, गायिका होता है, गायिका होता है, गायकी कुछ नहीं होता है। अधगति कुछ नहीं होता है, अधागति होता है, ये सही है। अब एक में देखो बड़े आ की मात्रा लगी, दूसरे में नहीं लगी। जिसमें बड़े आ की मात्रा लगी है वो गलत है, जिसमें नहीं लगी है वो सही है, यानी कि क्या हो जाएगा? अत्यधिक। और मान लीजिए ऐसे लिखा हुआ जाए अत्याधिक, तो ये गलत हो जाएगा। अत्याधिक नहीं है, अत्यधिक आपका सही है, अत्याधिक गलत है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आधार का विलोम क्या होगा? आधेय, अनाधार, धार, इनमें से कोई नहीं। आधार का विलोम अगर पूछा जाएगा तो भैया आधे हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चे? आधे हो जाएगा। अगला सवाल है, गुरु का विलोम शब्द क्या है? गुरु का, गुरु का विलोम शब्द हो जाएगा लघु। क्या हो जाएगा? लघु। शिष्य नहीं है ना यहाँ पर, तो इसलिए गुरु मतलब क्या हो गया? ऊपर का, और लघु मतलब छोटा हो गया, तो गुरु लघु। काल का निश्चित भाग क्या कहलाता है? कोई भी काल का निश्चित भाग अगर पूछा जाएगा तो बच्चे अवधि, अवधि कोई भी एक ड्यूरेशन है उसका एक निश्चित समय। हमने कहा जैसे एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल जो हम लोग सीसीटीवी कैमरा लगाते हैं, घर में लगाते हैं, शॉप पे लगाते हैं, कहीं पर भी लगाते हैं, तो जब आप देखते हो ना कि कहते हैं इतने बज के इतने मिनट पे ये देखो यहाँ से रिकॉर्डिंग, तो वो क्या हो जाएगा? वो एक अवधि हो जाएगी।
उस काल का, उस रात भर की रिकॉर्डिंग हमने देखी तो उस एक फिक्स टाइम है, उस टाइम का जो अवधि होगी वो अवधि कहलाएगी, जो समय है। बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, वात का अर्थ क्या है? वात का वचन, वायु, पश्चात या इनमें से कोई नहीं। वात का अर्थ क्या है? देखो वात अभी हमने बताया था, वात पित्त कफ, तो वात मतलब क्या होता है? वायु होता है। और बात, ये पेट फटा वाला बात, ये वचन हो जाएगा, ये वचन है, ये वात वायु है, ठीक है। भद्रा का अर्थ क्या है? भला, एक नक्षत्र, बुरा या कमी। देखो ये जो भला है ना, लोग कहते हैं अरे यार बसंत बाबू बड़े भद्र पुरुष हैं, बसंत बाबू बड़े भद्र पुरुष हैं, तो यानी कि ये आपका भद्र मतलब भला हो गया, ठीक है। और ये जो भद्रा है ना, कहते हैं तुम्हारे यहाँ भद्रा चल रही है, इसकी भद्रा चल रही है, शनि की भद्रा चल रही है। पहले पत्रा उतरा नहीं पंडित जी देखते थे, कहते भद्रा चल रही है, शनि की भद्रा चल रही है, इसकी भद्रा चल रही है, तो ये भद्रा एक नक्षत्र है, ठीक है, याद रहेगा। और बुरा का अगर तत्सम शब्द कभी पूछा जाएगा ना, तो तत्सम शब्द आपको विरूप लगाना है। क्या लगाना है? विरूप लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से आप लोग देख सकते हो। स्रोत गलत है, स्रोत हमेशा जब भी लिखा जाएगा ये लिखा जाएगा। स्थायी भी गलत है, हमेशा स्थायी में जो या बनेगा। साफ सही है यार, केवल तीन वाला सही है, ठीक है बच्चे, याद रहेगा भाई। आगे एक और क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। भानुफल किसका पर्यायवाची? कद्दू, केला, अमरूद। तो याद रखिएगा भानुफल, रंभा, मोचा, ये सब आपके किसके? केला के। कदली ये भी भैया केला का ही होता है, ठीक है। तो यहीं तक रखते हैं प्यारे विद्यार्थियों हम लोग, और यहीं से हम लोग अपने session को लगातार जारी रखेंगे जितने लोग हैं। देखिए हिंदी की क्लास में आप लोगों को अधिक से अधिक लोगों को जोड़ना है, जुड़ना है सारे लोगों को। तो देखिए ए बी सर टेन मेरा कोड है, आप लोग किसी भी कोर्स का सब्सक्रिप्शन करते हैं तो बिल्कुल ऐसे ही लगाना है कोड, ये आपको डिस्काउंट देगा निश्चित रूप से। और ये रिपोर्ट एंड विन है, अगर कोई कंटेंट इनअप्रोप्रिएट लगता है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया होता है। और ये देखिए 26 तारीख को आपका एक कॉम्बैट हो रहा है, आप सभी लोग फ्री में इसमें एनरोलमेंट कीजिए, तभी भाग ले पाएंगे ए बी सर टेन कोड लगा करके। इसमें शानदार जानदार भैया प्राइज भी है, ठीक है बच्चे। session अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को बच्चे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ओके, thank you everyone, जय हिंद।